नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। आज हम बात करेंगे कि पित्त की थैली जो होती है वो हमारी बॉडी के अंदर क्या रोल अदा करती है, उसका क्या काम होता है। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि अगर पित्त की थैली में पथरी हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए, इसके लिए आपको कैसी डाइट लेनी चाहिए जिससे कि आपकी पित्त की थैली की पथरी घुलकर बाहर निकल जाए। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और सभी के साथ आज की इस जानकारी को शेयर कीजिएगा। पित्त की थैली जो होती है वो हमारे शरीर का एक बहुत छोटा सा हिस्सा होती है जो हमारे लीवर के नीचे दिया हुआ होता है। और इसका क्या काम होता है, लीवर के अंदर से जो भी पित्त निकलता है उसको अपने अंदर स्टोर करना और उस पित्त को ही फिर ये डाइजेशन के लिए भेजती है छोटी आंत में, जिससे जो है हमारी बॉडी में डाइजेशन की क्रिया बढ़ती है और हमारा पेट जो है वो हेल्दी रहता है। तो कुछ लोग समझते हैं कि पित्त की थैली का कोई काम नहीं होता, इसीलिए जब कभी भी जो है उनकी पित्त की थैली में पथरी वगैरह हो जाती है तो अक्सर वो जो है पूरी की पूरी पित्त की थैली को ही निकलवा देते हैं। लेकिन भगवान ने जितनी सारी चीज़ें, जितने सारे ऑर्गन हमारी बॉडी के अंदर दिए हैं, उनका कुछ ना कुछ काम, कुछ ना कुछ रोल ज़रूर है। तो इस तरीके से अपने पित्त की थैली को बाहर नहीं निकलवाना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा ऐसी सिचुएशन है कि आपको उसको निकलवाना ही है तो फिर डॉक्टर की सलाह के साथ उसको निकलवा तो ज़रूर दीजिए, लेकिन पहले कोशिश ज़रूर कीजिए कि एक बार वो बिल्कुल ठीक हो सके ताकि उसको निकलवाने की ज़रूरत ना पड़े। क्योंकि इसके अंदर जो पित्त आकर के इकट्ठा होता है लीवर से, वो आपके डाइजेशन को बहुत इंप्रूव करता है। जब आप इस थैली को निकलवा देते हैं तो इससे आपका डाइजेशन बिगड़ने लगता है, आपको गैस बहुत बनने लगती है, एसिडिटी बहुत ज़्यादा फील होती है, डाइजेशन पूरी तरीके से ख़राब हो जाता है आपका। तो इसलिए आप ध्यान रखें कि पहले अगर इसको ठीक कर सकते हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा बेस्ट रहेगा। pitt ki thaili me pathri बनने का एक बहुत बड़ा कारण ये होता है, अगर आप बहुत ज़्यादा चिकनाई की चीज़ें खाते हैं, ऐसी चीज़ें खाते हैं जिसकी वजह से आपका कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, तो ये एक बहुत बड़ा कारण है pitt ki thaili me pathri बनने का। दूसरा, अगर आप फिजिकल एक्टिविटीज़ बहुत कम करते हैं तो ये भी बहुत बड़ा कारण होता है आपके पित्त की थैली की पथरी बनने का। अगर आप जो है बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं और एक ही जगह पर बैठे रहते हैं या एक ही जगह पर बैठने का आपका काम है, ऐसे में pitt ki thaili me pathri बनने की जो प्रक्रिया है वो और तेज़ हो जाती है अगर आप फिजिकल एक्टिविटीज़ नहीं करते हैं। दूसरा, अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो भी आपको इसका खतरा ज़्यादा रहता है, क्योंकि ऐसे में आपके शरीर में ऑलरेडी जितने भी ऑर्गन्स हैं वो बहुत स्लो काम करते हैं, जिसकी वजह से आपको पित्त की थैली में पथरी बनने की समस्या हो सकती है। अगला कारण है वो लोग जो बहुत ज़्यादा फास्ट रखते हैं या भूखे रहते हैं, ऐसे में आपको जो है बहुत ज़्यादा समस्या हो सकती है, पित्त की थैली में आपकी पथरी बन सकती है। या फिर वो लोग जो बहुत तेज़ी से वज़न कम करना चाहते हैं, जिसकी वजह से बहुत हैवी डाइट लेते हैं, ऐसे में भी पित्त की थैली में पथरी हो जाती है। अगर आप जो है बहुत ज़्यादा फास्ट रखते हैं तो ऐसे में इसलिए हो जाती है कि हमारे शरीर के जितने भी हिस्से होते हैं, अगर आप उनसे काम नहीं लेंगे तो वो ना सुस्त पड़ जाते हैं। जैसे हम लोग को भी आलस आलस आता है, आलसी हो जाते हैं, ऐसे ही वो भी सुस्त पड़ जाते हैं। अगर आपने उनको वो काम करने के लिए नहीं दिया जो उनका काम है, तो वो अगले दिन उस काम को धीमा करते हैं, उससे अगले दिन और धीमा करते हैं। ऐसे करते करते वो जो है अपने काम को करना बहुत हद तक कम कर देते हैं। आपने देखा होगा अगर हम दिमाग का इस्तेमाल कम करें तो दिमाग जो है, याददाश्त जो है वो धीरे धीरे कमज़ोर होने लगती है।
अगर हम जो है अपने पेट का डाइजेशन ठीक करने के लिए कुछ मेहनत ना करें तो डाइजेशन भी ख़राब होने लगता है। अगर हम जो है अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ कम करें तो हमारा शरीर भी सुस्त पड़ने लगता है। तो ऐसा बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी बॉडी को एक्टिव रखें, जिससे कि आपका शरीर एक्टिव रहे और आपके सारे ऑर्गन्स अच्छे से काम करते रहें। दूसरा जो है, अगर आप बहुत ज़्यादा मैदा की चीज़ें खाते हैं, बहुत ज़्यादा ऐसी डाइट लेते हैं जिसमें कोलेस्ट्रॉल बढ़ने का खतरा रहता है, तो ऐसे में पित्त की थैली में बहुत आसानी से पथरी हो जाती है। अब हम बात करते हैं कि अगर पित्त की थैली में पथरी हो जाए या फिर आपका गॉल ब्लैडर सिकुड़ना शुरू हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए, किस तरीके से आप जो है इसको ठीक कर सकते हैं। सबसे पहला काम आपने करना है कि आपको अपनी डाइट में कुल्थी की दाल को शामिल करना है। उसको कैसे यूज़ करना है उसके लिए ऑलरेडी चैनल पर वीडियो आपको दिया गया है। आपको हाई फाइबर वाली चीज़ें खानी है, साबुत अनाज खाना है। इसी के साथ दूध जो लेंगे आप, या तो गाय का लीजिए या ऊपर से मलाई उतार कर लीजिए। इसी के साथ आप जो है चुकंदर को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए, मूली को अपनी डाइट में शामिल कीजिए, हाई फाइबर वाली चीज़ें खाइए, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा रहेगा और आपका डाइजेशन सुधरेगा। जब आप हाई फाइबर वाली चीज़ें खाते हैं तो आपका डाइजेशन पहले से बेहतर होता है और आपका डाइजेशन अच्छा होता है तो आपके शरीर के सारे ऑर्गन्स बहुत अच्छे से काम करते हैं। जब कभी भी लीवर के अंदर से जो पित्त निकलता है उसका जो थिकनेस है वो गाढ़ा हो जाता है, तो ऐसे में वो पित्त की थैली में जाकर के इकट्ठा होने लगता है और वो जो है आपको फिर धीरे धीरे करके पथरी बननी शुरू हो जाती है। तो अगर आप इससे छुटकारा चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा चिकनाई वाली चीज़ें मत खाइए, मैदा मत खाइए, सफ़ेद नमक का इस्तेमाल मत कीजिए और बाहर की डब्बे वाली जो चीज़ें आती हैं बिस्किट वगैरह नमकीन, उनका आपने सेवन नहीं करना है। pitt ki thaili me pathri हो जाए तो आपको जो है मुनक्का लेनी है 10 से 12, और आप क्या कीजिए उसको एक गिलास पानी के साथ रात को अच्छे से धुल कर भिगो कर रख दीजिए। सुबह क्या करना है आपने, वो जो मुनक्का है उन्हें चबा कर खाना है, ऊपर से उस पानी को पी लेना है। ऐसा लगातार कुछ दिन तक करेंगे आपकी तो पित्त की थैली की जो पथरी होती है वो धीरे धीरे करके घुलना शुरू कर देती है और आपको बहुत आराम मिलता है। कुल्थी की दाल को तो ज़रूर अपनी डाइट में शामिल कीजिएगा, वो आपके शरीर के लिए बहुत अच्छी होती है, आपके डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है, सिर्फ पथरी के लिए ही नहीं आपके ओवरऑल पूरी बॉडी के लिए बहुत अच्छी होती है। इसी के साथ आप क्या कर सकते हैं, आप ऐसी चीज़ें खाइए जिससे पेट की सफाई अच्छे से होती रहे। तो इसमें क्या है, हरे धनिए का सेवन आप ज़रूर कीजिएगा, आपको आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। और इसी के साथ साथ आप जो है हमेशा थोड़ा थोड़ा एक हफ्ते में एक बार कर सकते हैं ऐसा, कैस्टर ऑयल का इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा, अरंडी का तेल एक गिलास पानी में एक चम्मच के आसपास आप वो कैस्टर ऑयल मिक्स कीजिए और एक हफ्ते में एक बार किसी भी दिन कर सकते हैं, उसको पी लीजिए। इससे क्या होगा, आपके पेट की सफाई होती रहेगी और आपके पेट में गंदगी जमा नहीं होगी और जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो ईजिली बाहर निकलते रहेंगे। रोज़ाना पानी अच्छी मात्रा में पीना है, बीन्स का सेवन करना है आपने, चावल कम से कम मात्रा में खाना है, साबुत अनाज खाना है, सफ़ेद चीज़ों का परहेज़ करना है, ये आपके शरीर के लिए बेहद फ़ायदेमंद रहेगा। तो आज की वीडियो अगर आपको काम की लगी है, पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और सभी के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.